जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शक्ति और आज हम इस वीडियो में Black Cat Commando और ब्लैक पैंथर के नाम से मशहूर nsg ग्रुप के बारे में बात करेंगे। nsg नेशनल सिक्योरिटी ग्रुप, जिसका नाम सुनते ही दुश्मनों के छक्के छूट जाते हैं। भारत में उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिलसिलेवार आतंकी हमले में, जिनमें प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या और स्वर्ण मंदिर हमला प्रमुख था, इनके होने पर देश को एक ऐसी फोर्स की ज़रूरत महसूस हुई जो देश में होने वाले आंतरिक आतंकी हमलों और देश के वीआईपी लोगों की सुरक्षा कर सके। तब 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को नेशनल सिक्योरिटी ग्रुप nsg का गठन किया गया, जिसको वीआईपी लोगों की सुरक्षा, हाईजैकिंग और देश में आतंकियों के हमलों में लोगों की सुरक्षा करते हुए आतंकियों का खात्मा करने के लिए तैयार किया गया। nsg का मुख्यालय नई दिल्ली में है और ये गृह मंत्रालय के अधीन काम करती है। nsg commando का सिलेक्शन Indian Army और पैरामिलिट्री फोर्स यानी कि बीएसएफ, आईटीबीपी, सीआरपीएफ आदि फोर्सेस के टॉप क्लास के जवानों, जिनकी उम्र 35 वर्ष से कम होती है, वह जवान nsg के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Indian Army से लगभग तिरपन प्रतिशत जवान व पैरामिलिट्री से सैंतालीस प्रतिशत जवान nsg में लिए जाते हैं। फिजिकल और मेंटल एग्ज़ाम में पास होने के बाद इनकी नब्बे दिन की एक कड़ी ट्रेनिंग स्टार्ट की जाती है। ट्रेनिंग में कमांडो पर उनकी सहन क्षमता से बहुत ज़्यादा ही शारीरिक और मानसिक दबाव डाला जाता है, जिसमें ज़्यादातर जवान फेल हो जाते हैं। जो बचे हुए कमांडो है उनकी ज़िंदगी से असंभव शब्द हट जाता है और यही nsg commando होते हैं जिनके लिए असंभव शब्द हट जाता है और वे पूरे देश में मात्र पंद्रह से बीस प्रतिशत ही ऐसे लोग हैं जो nsg commando बनते हैं। nsg का एक ही नारा है, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा और नेवर से गिव अप। nsg commando का बाहरी दुनिया से बिल्कुल कटाव होता है, वे बाहरी दुनिया से अलग थलग होते हैं, वह चाहे उनका परिवार हो या वे फोर्सेस जहां से वे आए हैं। भारत में वर्तमान में nsg commando की संख्या चार हज़ार पाँच सौ है, जो देश में आंतरिक आतंकवादियों हमलों और वीआईपीओ की सुरक्षा में लगे हुए हैं। एक nsg commando ki Salary की बात की जाए तो लगभग चौरासी हज़ार से लेकर ढाई लाख तक होती है। इसके अलावा उन्हें allowance भी अलग से मिलता है। जो कमांडो भारतीय सेना से nsg ग्रुप ज्वाइन करते हैं वह तीन साल और पैरामिलिट्री फोर्स से आए कमांडो पाँच साल तक nsg में सेवाएं देते हैं। उसके बाद उन्हें वहीं भेज दिया जाता है जहां से वे आए थे।